Hello friends, welcome to my channel green house. और आज का हमारा पौधा है गेंदे का पौधा, यानी कि Marigold का पौधा। पिछले एक वीडियो में मैंने आपके साथ शेयर किया था कि Marigold की कटिंग हम कैसे ग्रो कर सकते हैं। इसके ऊपर एक डिटेल वीडियो मैंने आपके साथ शेयर किया था, अगर आपके पास पुराना पौधा है तो। लेकिन अगर आपके पास पुराना पौधा नहीं है तो आप बीजों से, सूखे फूलों से इसको कैसे ग्रो कर सकते हैं, इसी टॉपिक पर आज का ये हमारा वीडियो है। तो अगर आपने पिछले सीज़न के सूखे फूल इकट्ठे करके रखे थे तो उससे आप बहुत ही आसानी से हज़ारों पौधे तैयार कर लेंगे Marigold के। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में पूरी अपडेट के साथ ये जानकारी मैं आपके साथ डिटेल में शेयर कर रही हूँ। इसके साथ ही बीच-बीच में मैं आपको केयर टिप्स भी बताऊंगी, क्योंकि जैसे-जैसे हमारा पौधा ग्रो करता है तो उसके अंदर कुछ समस्याएं भी आनी शुरू हो जाती है। तो आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना है, कौन सा फर्टिलाइज़र देना है, ये सारी जानकारी आज के इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हुए, अगर आपके पास पिछले साल के सूखे फूल आपने इकट्ठे करके रखे हुए हैं तो आपको इन सूखे फूलों से कैसे पौधे को ग्रो करना है। अगर आपके पास नहीं है तो आप मार्केट से बीज भी ले सकते हैं, लेकिन अगर आपने पिछले सीज़न में इन फूलों को इकट्ठा करके नहीं रखा था तो इस सीज़न में आप ज़रूर रख लेना इनको स्टोर करके, और अगले साल आपको एक भी गेंदे का पौधा खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बिल्कुल मुफ्त में आप बहुत सारे पौधे घर में तैयार कर लेंगे। तो चलिए हम आ जाते हैं अपने मेन टॉपिक पर। ये है कुछ सूखे हुए फूल जो कि मैंने पिछले सीज़न में इकट्ठा करके रख लिया। फ्रेंड्स, अगर आपको इस सीज़न में इन फूलों को इकट्ठा करना है यानी स्टोर करके रखना है तो इसके लिए कुछ टिप्स मैं आपको अभी से दे दूं। सबसे पहली चीज़ तो जैसे ही गेंदे का फूल आपके पौधे के अंदर सूखता है, अच्छे से जब सूख जाए तो आप उसको थोड़ा सा तोड़ करके देख लेना। अगर उसके बीज काले हैं तो ऐसे ही सूखे फूलों को आपको इकट्ठा करना है। इन सूखे फूलों को तोड़ने के बाद आप कुछ दिन उसको छाया में अच्छे से सुखा लेना, यानी कि कोई भी मॉइस्चर इसके अंदर नहीं रहना चाहिए। अगर मॉइस्चर रह गया तो इसके अंदर फंगस लग जाएगा। इसको अच्छे से किसी भी पॉलीथीन में या टाइट ढक्कन वाले प्लास्टिक के जार में इसको स्टोर करके रख सकते हैं। धूप में इन फूलों को आपको नहीं सुखाना है। अगर धूप में आप सुखाओगे तो इसके जो बीज हैं वो मर जाएंगे, इसीलिए हमेशा इसको छाया में सुखाकर ही हमको स्टोर करके रखना चाहिए। इसके बाद टाइम है पॉट की और मिट्टी की। तो फ्रेंड्स, ये जो पॉट आप देख रहे हैं ये काफ़ी बड़ा पॉट है मेरा। गर्मियों में मैंने इसमें पाटुलाका ग्रो किया था, तो पाटुलाका के सारे पौधे मैंने निकाल दिए हैं और मिट्टी को अच्छे से एक दो दिन मैंने सुखा लिया है पहले गुड़ाई करने के बाद। अब टाइम है इसमें थोड़ा सा और कंपोस्ट मिलाने की। तो ये देख रहे हैं आप, दो पैकेट यानी दो किलो वर्मी कंपोस्ट मैं इसके अंदर मिला दूंगी। फ्रेंड्स, कोई भी पुरानी मिट्टी का इस्तेमाल अगर आप करते हैं तो उसमें पहले थोड़ा सा और न्यूट्रिशन, उसकी फर्टिलिटी को बढ़ाने के लिए उसके अंदर कोई ना कोई कंपोस्ट आप ज़रूर मिलाएं।
उसके बाद ही आप उसके अंदर कोई नया पौधा ग्रो करें। दूसरी चीज़ जिसका कि आपको ध्यान रखना है वो ये है कि मिट्टी को आप अच्छे से ज़रूर सुखा लीजिए, क्योंकि जो पुरानी मिट्टी होती है जिसमें पुराने पौधे लगे होते हैं उसके अंदर कीड़े और फंगस बन जाते हैं। तो उस मिट्टी का इस्तेमाल करने से पहले आप उसको ज़रूर सुखा लो ताकि उसके अंदर लगे हुए कीड़े और फंगस मर जाएं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मैंने इसकी एक बार और गुड़ाई कर ली है वर्मी कंपोस्ट मिलाने के बाद। इसके बाद बीजों को ग्रो करने से पहले इसकी जो सतह है इसको अच्छे से आपको प्लेन कर लेना है। इसके बाद टाइम है बीजों को ग्रो करने का, यानी जो सूखे हुए फूल हैं उनको ग्रो करने का। सूखे हुए फूलों को आप अच्छे से तोड़ लो ताकि इसके जो बीज है वो सेपरेट हो जाए। इसके बाद ये जो फूल हैं इनको मैं इक्वल यानी कि बराबर बराबर अच्छे से सारा जो मेरी सतह है मिट्टी की उसके ऊपर बिखेर दूंगी ताकि हर जगह पौधा उग करके आ जाए, कोई भी जगह ना छूटे। बराबर मात्रा में इसको आपको इस तरीके से बिखेर देना है। इसके बाद ये जो बीज है यानी जो सूखे हुए फूल है इनको आपको कवर करना है। इसके लिए जो नॉर्मल पॉटिंग मिक्स आप अपने पौधों के लिए बनाते हैं उसी से आप इसको कवर कर लीजिए। इतना आपको ढकना है ताकि ये जो सूखे फूल हैं वो अच्छे से ढक जाएं। बहुत ज़्यादा नीचे आपको इसको नहीं दबाना है। अगर बहुत ज़्यादा नीचे आप इसको दबा देंगे फूलों को तो इसके बीज जो है वो सड़ सकते हैं, ख़राब हो सकते हैं। तो इसीलिए बस आपको इसको कवर कर देना है ताकि ये जो सूखे फूल हैं वो दिखाई ना दे। फ्रेंड्स, मिट्टी से कवर करने की बजाय आप सिर्फ कोको पिट से भी इनके बीजों को कवर कर सकते हैं, लेकिन किसी भी ऐसी मिट्टी से आपको कवर नहीं करना है, यानी बहुत ज़्यादा चिकनी मिट्टी से कवर ना करें, वरना जो मिट्टी है वो जम जाएगी और ये जो फूल हैं वो अच्छे से उग करके नहीं आ पाएंगे। इसके बाद इसको आप हल्के हाथों से कुछ इस तरीके से दबा दो ताकि जब भी आप इसको पानी दो या फिर तेज़ हवा चले तो ये जो सूखे फूलों के हमारे बीज हैं वो बाहर निकल करके ना आए। अब टाइम है इसको पानी देने का और इसमें आपको विशेष रूप से ध्यान देना है कि किसी भी तेज़ धार वाली चीज़ से आपको पानी नहीं देना है, बल्कि आप हाथ से कुछ इस तरीके से पानी को स्प्रे कर दो इसके ऊपर और तब तक आपको इसी टेक्निक से अपने पौधे को पानी देना है जब तक कि इसके जो बीज हैं वो दो इंच तक लंबे निकल करके ना आ जाए। उस स्थिति में अगर आप पानी देंगे तभी आपके जो बीज हैं, पौधे हैं, वो इधर-उधर नहीं होंगे। अभी यहाँ पर आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। अगर इस चीज़ का आप ध्यान नहीं रखेंगे तो बीज हमारे इधर-उधर हो जाएंगे और कहीं पर ज़्यादा उग कर आ जाएंगे और कहीं पर बिल्कुल उगेंगे ही नहीं। इस मिट्टी को लगातार आपको मॉइस्ट बना के रखना है, बहुत ज़्यादा मिट्टी सूखे ना और बहुत ज़्यादा इसके ऊपर पानी भी ना पड़े। दोनों ही कंडीशन में ये जो बीज है वो ख़राब हो सकता है। फ्रेंड्स, मेरा ये जो पॉट है ये काफ़ी बड़ा है, इसको हिलाना मुश्किल है। ये ऐसी जगह पे रखा हुआ है जहाँ बारह बजे की बाद की धूप इसको मिलती है। जिस भी पॉट में आप इसको बीजों को ग्रो करेंगे उस पौधे को आपको सेमी शेड में रखना है, ऐसी जगह पर जहाँ पर या तो सुबह की या फिर शाम की दो तीन घंटे की धूप मिल जाए तो बीज जल्दी से निकल करके आ जाएंगे।
फ्रेंड्स, ये रिज़ल्ट है तकरीबन एक हफ्ते बाद का। तो आप देख सकते हैं कि कितने सारे सैकड़ों छोटे-छोटे पौधे निकल करके आ चुके हैं। अब यहाँ पर मैं आपको एक पॉइंट क्लियर कर दूँ, काफ़ी सारे लोग कहते हैं कि हमारा बीज तो उगा ही नहीं। आपका बीज तभी नहीं उगता है जब या तो आपका जो फूल है आपने मैच्योर फूलों वाले बीजों को इकट्ठा नहीं किया है, दूसरी आपने पानी ज़्यादा दे दिया है जिससे कि जो बीज है वो मिट्टी में ही सड़ जाते हैं। तो फ्रेंड्स, तीन चीज़ों का ध्यान रखें। अगर आपका जो फूल है अच्छे से मैच्योर होगा, काले बीज होंगे इसके, तभी उगेगा। दूसरा, जिस मिट्टी में आप उगा रहे हैं मिट्टी अच्छी होगी तभी ये बीज उगेंगे। तीसरा, बहुत ज़्यादा पानी आपको नहीं देना है, मिट्टी को मॉइस्ट बना के रखना है। अब ये रिज़ल्ट जो आप देख रहे हैं ये है तकरीबन पंद्रह दिन के बाद का रिज़ल्ट और काफ़ी सारे छोटे-छोटे पौधे तैयार हो चुके हैं। इनकी कुछ पौधों की लंबाई तीन चार इंच है, कुछ छः सात इंच लंबे हो चुके हैं। अब ये सही टाइम है इसकी रिपोर्टिंग का। फ्रेंड्स, अगर आपको बहुत सारे पॉट तैयार करने हैं Marigold के, गेंदे के, तो अभी सही टाइम है। आप एक पौधा या फिर दो दो तीन तीन पौधों को अलग-अलग पॉट में रिपोर्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पर कुछ केयर टिप्स मैं आपको शेयर कर दूँ, वरना पौधे उगने के बाद भी ख़राब हो जाते हैं। सबसे पहली चीज़ तो पानी आपको कम देना है, पानी आपको बहुत ज़्यादा नहीं देना है, वरना इनकी जड़ों में फंगस लग जाएगा, जड़ें गलनी शुरू हो जाती हैं और अच्छा खासा पौधा उगने के बाद भी ख़राब हो जाता है। दूसरा पॉइंट, अब इन छोटे-छोटे पौधों को आप धूप में रखना शुरू कर दीजिए। अगर आप रिपोर्ट करते हैं तो कुछ दिन के लिए आप शेड में रखें, उसके बाद आप इसको धूप में ट्रांसफ़र कर दीजिए। अगर कोई घास वगैरह उग आई है पौधे में तो इनको भी निकालना ना भूलें। अगर आपको लगता है कि ये जो पौधे हैं वो ख़राब हो रहे हैं, इनके ऊपर कोई कीड़ा और फंगस लग रहा है, तो पानी का स्प्रे आप इनके ऊपर से कभी भी ना करें। अगर दिक्कत ज़्यादा हो रही है, ज़्यादा ही कीड़े और फंगस लग रहे हैं, तो एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा को एक लीटर पानी में घोल करके हर हफ्ते स्प्रे कर दें। ये जो रिज़ल्ट आप देख रहे हैं इसको लगभग एक महीना हो चुका है और पौधे लगभग आठ दस इंच, बारह इंच, कुछ पौधे उससे भी ज़्यादा बड़े हो चुके हैं। अब यहाँ पर कुछ बहुत इंपॉर्टेंट काम जो आपको अपने पौधे में करना चाहिए जिससे कि आपका पौधा ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावरिंग दे या फिर ज़्यादा से ज़्यादा और घना हो जाए। सबसे पहला पॉइंट, मिट्टी को बहुत ज़्यादा आपको गीला नहीं रखना है, पानी कम देना है, वरना जो आपके पौधे हैं वो सिर्फ बड़े होते चले जाएंगे। इससे आपको फ्लावरिंग बहुत लेट मिलेगी और अगर फ्लावरिंग मिलेगी भी तो फ्लावरिंग बहुत कम मिलेगी। तो इसीलिए पानी इस कंडीशन में कम से कम देना है। जब आपको लगे मिट्टी सूख जाए तो चेक करके ही आप पानी दें। अगर लगता है कि मिट्टी गीली है तो पानी ना दे, वरना जड़ें ख़राब हो सकती हैं, फंगस लग सकता है और आपका पौधा ख़राब हो सकता है। इसके साथ ही पौधों को अब आप धूप में ही रखें।
यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट वो है इसकी टिप प्रूनिंग। अगर आपको अपने पौधे को घना बनाना है, आप चाहते हैं कि आपके एक ही Marigold के पौधे में बहुत सारी ब्रांचेस निकल करके आए, तो जब तक आपको फ्लावरिंग नहीं लेनी है तब तक इसकी आप टिप प्रूनिंग करते रहें। अगर इसकी फ्लावरिंग आनी शुरू हो जाएगी तो आप टिप प्रूनिंग नहीं कर पाओगे, तो इसीलिए आपको इसी कंडीशन में इसकी टिप प्रूनिंग करनी है। टिप प्रूनिंग करते ही आप देखेंगे कि जो आपका सिर्फ एक पौधा है उसमें ऊपर से कई सारी ब्रांचेस निकल करके आनी शुरू हो जाती है। इसके साथ ही साइड साइड से भी ब्रांचेस निकल करके आनी शुरू हो जाती है। फ्रेंड्स, इसी पौधे से आप कटिंग भी ग्रो कर सकते हैं। आप जो टिप प्रूनिंग है वो थोड़ी बड़ी कर सकते हैं, यानी पाँच छः इंच की कटिंग को लेकर के ऊपर से इसके टिप से ही उसको मिट्टी में अगर आप ग्रो कर देंगे तो काफ़ी सारी कटिंग आप इन नए पौधों से तैयार कर सकते हैं। अब टाइम है इसके फर्टिलाइज़र का, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर यहाँ पर हमें ज़्यादा फ्लावरिंग चाहिए तो इसको अब खाद देना पड़ेगा, वरना ये सिर्फ बढ़ता चला जाएगा और फूल नहीं देगा। तो इसके लिए आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक बहुत ही बढ़िया ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र, जिसको मैंने सिर्फ दो चीज़ों से बनाया है। पहली जो चीज़ है ये है गोबर के उपले। तो आपको एक मीडियम साइज़ का गोबर का उपला लेना है और आपको लेना है एक चम्मच सरसों की खली का पाउडर। अगर आपके पास सरसों की खली है तो उसका इस्तेमाल भी आप कर सकते हैं। अगर आपके पास गोबर के उपले नहीं है तो इसकी जगह आप चार पाँच मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट भी ले सकते हैं या फिर गोबर की खाद भी आप ले सकते हैं। इन दोनों ही चीज़ों को आपको एक दिन के लिए भिगो करके रख देना। फ्रेंड्स, मैंने ये काम एक दिन पहले ही कर लिया था, तो इसीलिए ये वीडियो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अब इस लिक्विड को आपको अलग कर लेना है। इसके बाद इसमें कम से कम छः सात गुना और पानी मिला करके इसको आपको डाइल्यूट कर लेना है। काफ़ी स्ट्रॉन्ग फर्टिलाइज़र है तो इसलिए आप इसको डाइल्यूट करना ना भूलें। दूसरी चीज़, ये जो लिक्विड फर्टिलाइज़र है आपको अपने गेंदे के पौधे में पंद्रह दिन में एक बार देना है। आपका गेंदे का पौधा बहुत ही बढ़िया फ्लावरिंग करेगा। अब अगर हमारे पास इसमें से कोई भी चीज़ घर में नहीं है तो आपको क्या करना है, बहुत ही आसान सा सॉल्यूशन है। इस समय हमारे पौधे को देना है अच्छी मात्रा में पोटाशियम, जो कि बहुत ज़रूरी है अच्छी फ्लावरिंग के लिए। तो आप क्या कर सकते हैं, केले के छिलके और प्याज के छिलकों के साथ अगर आपके पास वर्मी कंपोस्ट है तो दो चार पाँच मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट को भिगो करके आप रख दो और उस लिक्विड को अगले दिन आप पानी मिला करके डाइल्यूट करके इस्तेमाल अगर करते हैं दस दिन में एक बार तो उसका रिज़ल्ट भी बहुत ही बढ़िया रहेगा। ज़रूरी नहीं है कि आप ये वाला फर्टिलाइज़र ही इस्तेमाल करो, कुछ मार्केट का यानी कुछ ऑर्गेनिक कंपोस्ट और कुछ होममेड फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल करके आप Marigold से बहुत अच्छी फ्लावरिंग ले सकते हैं। ये जो हमारा मैटर बच गया था इसमें थोड़ा सा और पानी मिलाकर आप एक दिन के लिए और भिगो दो और अगले दिन इस फर्टिलाइज़र को आप किसी और पौधे में दे सकते हैं। तीसरा फर्टिलाइज़र, अगर आपके पास घर में मार्केट का कोई भी कंपोस्ट नहीं है तो आप प्याज के छिलकों को भिगो करके रख दो। अगले दिन उस प्याज के छिलके में आधा चम्मच कॉफ़ी पाउडर मिला करके उस लिक्विड को डाइल्यूट करके अगर आप Marigold के पौधे को देते हैं तो इससे आपके गेंदे के पौधे में बहुत ही बढ़िया फ्लावरिंग होगी। इस पर आगे भी वीडियो मैं आपके साथ शेयर करती रहूँगी।
इसके साथ ही जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है पौधे को धूप में रखें। अगर कीड़े या फिर फंगस लग रहे हैं तो एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा को एक लीटर पानी में भिगोकर हर हफ्ते स्प्रे ज़रूर करें। आपका गेंदे का पौधा पूरी सर्दियां फूलों से भरा रहेगा और एक भी पौधा खराब नहीं होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।